नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। हल्दी के डब्बे में डाल दें चुपके से ये एक चीज़, महालक्ष्मी दोनों हाथों से बरसाएंगे धन संपत्ति व कुबेर का खजाना। आपके किचन में हल्दी तो होगी ही और ज्योतिष शास्त्र में हल्दी का होना सबसे ज़्यादा शुभता पैदा करने वाली वस्तु मानी गई है। वैसे भी हल्दी हर एक, चाहे आप बच्चों का बर्थडे मनाते हैं या फिर हल्दी का टीका करते हैं, विवाह होता है तो भी हल्दी और हल्दी को शगुन के तौर पर देखा जाता है। हल्दी आपके जीवन के हर क्षेत्र में फ़ायदा देती है, चाहे वो आपका खाने पीने की चीज़ें हों या आपकी बीमारी हो, आपका करियर हो, तो हल्दी का प्रयोग आप करते ही हैं। हल्दी के टोटके आपके जीवन में तरक्की के नए रास्ते भी खोलते हैं और इन टोटके को करने से जीवन की सारी समस्याएं समाप्त हो जाती है, बिगड़े हुए काम बनने लग जाते हैं। आज हम बात करेंगे आपके किचन में जो हल्दी है, उस हल्दी के डब्बे में आखिर क्या रखें, क्या डाल दें कि आपका जीवन जीना सरल हो जाए, जीवन की परेशानियां कम हो जाए। देखिए, हर किसी के किचन में हल्दी तो होती है और आप ज़रूर हल्दी का पाउडर यानी कि स्टोर करके रखते होंगे डब्बे में, चाहे वो कांच का डिब्बा हो या प्लास्टिक का, कोई मायने नहीं रखता, कोई दिक्कत नहीं, आप उसमें भी रख सकते हैं। तो हल्दी जो होती है वो आपकी कुंडली में बृहस्पति ग्रह से संबंध रखती है। बृहस्पति ग्रह का मतलब होता है संतान सुख, वैवाहिक सुख, धन, ज्ञान, संपत्ति, अनेक प्रकार के धन लाभ। कुंडली में देवगुरु बृहस्पति जो होते हैं, अगर ये मजबूत हो तो बहुत लाभ होता है। पीली हल्दी की गांठ आप पूजा स्थान पर रखते हैं, पूजा करते हैं नियमित रूप से, तब आप रखें तो आपका गुरु कमज़ोर होकर भी मजबूत हो जाता है, यानी कि मजबूत रहते हैं गुरुदेव। तो आप हल्दी की गांठ यानी कि अगर आप धारण करते हैं अपने कंठ पर, गले पर पीले धागे के सहारे, तो गुरु ग्रह भी मजबूत होते हैं और विशेषकर लाभ होता है। गांठ यानी साबुत हल्दी। अब भगवान श्री कृष्ण की कृपा भी बरसेगी, भगवान विष्णु जी की कृपा भी बरसेगी। ऐसा माना जाता है कि अगर आपका विवाह नहीं हो पा रहा, वैवाहिक जीवन में समस्या है या करियर में आपको सरलता से सफलता नहीं मिल पा रही, तब एक चुटकी हल्दी डालकर पानी में आप नहाएं, रोजाना नहाएं तो बहुत शुभ माना जाता है और विवाह के योग भी जल्दी बनते हैं। वैसे तो लोग हल्दी का पौधा भी लगाते हैं, लेकिन हल्दी जो होता है ये कंद फल वाले होते हैं। अगर आपके घर में कभी नहीं लगाया तो मत लगाइए, वैसे आप घर में लगा सकते हैं। कच्ची हल्दी के बहुत फ़ायदे होते हैं। अगर हल्दी का तिलक लगाएं नियमित रूप से, घर से बाहर निकलें लगा करके, तो मान सम्मान और धन बढ़ता है। हल्दी का तिलक यानी कि जैसे आपने नहाया, अब थोड़ा सा हल्दी आप हरि के चरणों में लगाएं, उसी को अपने माथे पर, कंठ पर लगाएं, तिलक करें। तिलक लगाने के बाद आपकी विजय चारों तरफ से होगी, चारों तरफ से मान सम्मान बढ़ेगा। तो आज हम बात कर रहे हैं आपके किचन में हल्दी के डब्बे में क्या डालें। देखिए, वास्तु की दृष्टि से हल्दी का बहुत महत्वपूर्ण है। अगर घर की नकारात्मक ऊर्जाओं से आप बचना चाहते हैं, तब घर के बाउंड्री बाल पर अगर हल्दी से रेखा बना दिया जाए तो घर में नकारात्मक ऊर्जा प्रवेश नहीं कर पाती। हर कोई स्वस्थ रहता है। अब मान लेते हैं आप फ्लैट में रहते हैं, आप बाउंड्री बाल नहीं यानी कि है तो हल्दी से रेखा नहीं तो आप यानी नहीं खींच सकते, तब क्या करेंगे? तब अपने मुख्य दरवाजे पर, घर के मुख्य दरवाजे पर यहाँ पर हल्दी से स्वास्तिक बना दीजिएगा। बाहर की तरफ़ से इससे आपके घर में नकारात्मक शक्तियाँ प्रवेश नहीं कर पाएँगी। अगर विवाह होने में बहुत परेशानी आ रही है, तब वैवाहिक जीवन की समस्याओं को समाप्त करने के लिए, खत्म करने के लिए आप नियमित रूप से भगवान सूर्य को एक लोटे जल में एक चुटकी हल्दी डालकर अर्पित करें। अगर आप चाहते हैं कि माँ लक्ष्मी कृपा बनी रहे, तब रविवार के दिन छोड़कर बाकी के दिन आप जो सूर्य भगवान को निमित्त जल अर्पित करेंगे तो वो तुलसी के पेड़ में ही अर्पित करिएगा, रविवार वाला जल। बाकी के दिन कर सकते हैं हल्दी वाला जल, इससे आपके तुलसी भी हरी भरी रहेगी और भगवान सूर्य की कृपा बरसेगी, आपका गुरु भी मज़बूत रहेगा। कई बार क्या होता है कि माँ लक्ष्मी जी को प्रसन्न करने के लिए आप बहुत उपाय करते हैं, प्रयास करते हैं, लेकिन माँ लक्ष्मी जी लगता है जैसे रूठ गई हैं, तब क्या करेंगे? तब ऐसे में आप एक प्रयोग करेंगे, लगातार कुछ दिनों तक करें, आपको लाभ होगा इस प्रयोग को करने से। अगर आपके आसपास आम का पत्ता है तो एक आम का पत्ता ले ले आइए। अब एक बर्तन में पानी ले लें, उसमें एक चुटकी हल्दी डाल दें और इस आम के पत्ते के सहारे आप पूरे घर में इसे थोड़ा थोड़ा छिड़काव कर दें। बाकी का बचा हुआ पानी पौधे में डाल दें। अगर आम का पत्ता ना मिले तो किसी पुष्प के सहारे ही इसे यानी छिड़काव कर दें। हल्का सा कीजिएगा, हल्दी के सुगंध एक तो नकारात्मक ऊर्जा को भगा देता है और दूसरा घर में खुशियाँ आती हैं, धन बढ़ता है। तो ये छोटा सा प्रयोग है, लेकिन इसके फ़ायदे आपको बहुत जल्द मिलेंगे। तो हल्दी में ऐसा माना जाता है कि दैवी गुण होते हैं। दैवी गुण यानी कि ये बिल्कुल एक भगवान का आशीर्वाद लिया हुआ होता है। आपने देखा होगा कि विवाह के समय वर वधु हल्दी अर्पित की जाती है ताकि तमाम परेशानियों से, बाधाओं से उन्हें की रक्षा हो सके। और मुख्य तौर पर देखा जाए तो पेट की समस्याओं से भी मुक्ति दिलाने वाला अगर गुरु गड़बड़ है तो पे, पेट की समस्याएँ बहुत परेशान करती हैं। तब आप नियमित रूप से पास के किसी मंदिर में हल्दी का दान करें तो लाभ होता है। अब हम बात करते हैं आपके किचन में। देखिए, हमने टॉपिक पर रखा है कि घर में किचन में जो आपके हल्दी का डब्बा है, उस हल्दी के डब्बे में क्या डाल दें चुपके से कि घर की खुशियाँ इकट्ठी हो जाए, माँ लक्ष्मी जी की कृपा बरसे, माँ लक्ष्मी जी की कृपा से आपके घर में धन का कुबेर का खजाना भी आ जाए। हल्दी जो आपके घर में किचन में डब्बा होगा, हल्दी का डब्बा होगा, तो उस यानी कि हल्दी के डब्बे में एक तो सबसे पहली बात, आप हल्दी के डब्बे में पाँच छः साबुत लाल मिर्च रख दीजिएगा। लाल साबुत यानी कि लाल छः साबुत यानी कि पाँच छः साबुत लाल मिर्च, और ध्यान रखिएगा कि लाल मिर्च टूटी फूटी ना हो। और हाँ, एक बात और ध्यान रखिएगा, कोई रोके ना, कोई टोके ना, कोई बोले ना, चुपके से आपको रखना है। महालक्ष्मी दोनों हाथों से बरसाएंगी कृपा, क्योंकि अगर आपके घर में किसी ने कुछ कर दिया, टोना टोटका या किसी की तरह से कोई चीज़ नकारात्मक एनर्जी आपके घर में आ गई है, या किसी ने कुछ किया है तो उसी के पास ये चला जाएगा। और दूसरा, हल्दी के डब्बे में आप एक रुपये का सिक्का रख दें। एक रुपये का सिक्का या फिर आप चांदी का सिक्का, अगर चांदी का माँ लक्ष्मी जी का सिक्का है तो उसे भी आप रख सकते हैं। तो माँ लक्ष्मी की कृपा बरसेगी आपके घर में, धन धान की बरकत होगी, धन चारों दिशाओं से आएगा। अगर कुछ नहीं है तो आप दो लौंग, दो इलायची और एक सुपारी हल्दी के डब्बे में चुपके से रख दें। फिर देखिए, चुपके से डाल दें, हल्दी के डब्बे में चुपके से डाल दें, फिर देखिए कैसे लाभ होता है, माँ लक्ष्मी कृपा बरसती है। और अगर आपके पास कुछ भी ना हो तो आप धनिया, एक ग्यारह की मात्रा में धनिया साबुत हो, यानी टूटी फूटी ना हो, और धनिया माँ लक्ष्मी का स्वरूप माना जाता है। धनिया को भी आप किसी भी दिन, यानी कि आपको हल्दी के डब्बे में डाल देना है चुपके से, कोई रोके ना, कोई टोके ना, कोई बोले ना। या फिर आप चाहे तो मिश्री जो साबुत खड़े दाने की होती है, साबुत बड़े शक्कर, उसे भी आप डाल दें तो विशेष लाभ होता है। तो हल्दी के डब्बे में इनमें से कोई भी एक चीज़ डाल दें तो विशेष मनोकामनाओं की पूर्ति होती है, विशेष लाभ होता है, माँ लक्ष्मी कृपा आपके जीवन में बरसती है। और हल्दी का पाउडर जो रखते हैं तो उसमें एक आध दो आप साबुत हल्दी भी रखा करिए, विशेष लाभ होता है। माँ लक्ष्मी कृपा बरसती है, धन धान में बरकत होती है और जीवन में लाभ होता है। तो हल्दी के डब्बे में अगर आपको और भी कुछ ना मिले तो आप काली मिर्च के कुछ दाने आप रख दें तो माँ लक्ष्मी कृपा बरसेगी, नेगेटिविटी आपके घर से दूर भागेगी। तो दोस्तों, हल्दी के डब्बे में इन चीज़ों में भी कोई भी चीज़ आप डाल के रख दें तो विशेष लाभ होता है। तो दोस्तों, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय माँ लक्ष्मी।